मेरे प्यारे साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप लोग का Nitesh Maths पे। आशा करते हैं आप तंदुरुस्त होंगे और हमारे पिछले लेक्चर से भी संतुष्ट होंगे। देखिए हमारा पिछला लेक्चर था जी क्या सीआई का instalment, और आप देखे थे सीआई के instalment में हम 4 से 5 सवाल के मदद से मैं आपके पूरे दिमाग में पूरा कॉन्सेप्ट फिट कर दिया था, जो पेपर में अक्सर आते हैं उन सवाल के जवाब आपके सामने थे। आपका काफी डिमांड था जी गुरुजी आप एसआई का भी instalment हमें करवा दो, पेपर अभी एकदम पास में है और मैं जाऊं पेपर में जो उछल उछल के सवाल जो आते हैं ना एसआई का, मैं उसको वहीं दबा दूं। बस आपके फरमाइश पे आपका वीडियो है जी, जहां एसआई का instalment का आपका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिया जाएगा। और उसके बाद एक अच्छे एस्पिरेंट का निशानी क्या, वो क्या करेगा, जाएगा और प्रीवियस ईयर में जितने भी एसआई के instalment के सवाल है जाएंगे, ढूंढेंगे उनको, वहीं पे पकड़ के चीरहरण करेंगे और सवाल का जवाब ला के आगे बढ़ जाएंगे। ठीक है जी। देखो अपने पेपर में देखो ऐसे एसआई में टोटल 4 टाइप के instalment का सवाल बनता है, लेकिन अपने पेपर में सिर्फ और सिर्फ 2 टाइप का सवाल आता है। मैं क्या बोला फिर से समझो, एग्जामिनर के मदद, एग्जामिनर के दिमाग में एसआई के instalment 4 टाइप का सवाल आता है, लेकिन अपने पेपर में सिर्फ 2 ही टाइप का सवाल रिपीट होता है और 2 टाइप का सवाल रिपीट नहीं होता, उसको नहीं देखेंगे, सिर्फ उसी 2 टाइप को देखेंगे जो पेपर में अक्सर आता है। ठीक है, देखो अब समझना एक बात, देखो एसआई का instalment और सीआई के instalment में थोड़ा सा डिफरेंस है। थोड़ा सा डिफरेंस क्या है, बस ये एक डेढ़ मिनट सुन लोगे ना तुम्हारे पूरे दिमाग में एसआई का instalment फिट हो जाएगा। देखो सीआई का instalment क्या होता है, वो हर महीने या हर साल इक्वल इक्वल instalment हम पे करते हैं, जो सीआई पे instalment आता है, और उसी instalment में इंटरेस्ट भी इंक्लूडेड होता है, उसी instalment में इंटरेस्ट भी इंक्लूडेड होता है। लेकिन समझना, लेकिन एसआई के instalment में, एसआई के instalment में वो जो आपका इंटरेस्ट होता है वो इंक्लूडेड नहीं होता, वो instalment के साथ एक्स्ट्रा इंटरेस्ट लगा के फिर आपको बोलता है दो। मैं क्या बोला फिर से समझो, सीआई का instalment में क्या था जी, उसका जो ईच instalment आता था उसमें ऑलरेडी क्या इंक्लूडेड होता था जी, इंटरेस्ट। लेकिन एसआई में ऐसा नहीं होता है, एसआई का instalment जो आएगा उसमें हम क्या करेंगे, उस साल का इंटरेस्ट ऐड कर देते हैं, ये होता है। बट अगर आपसे पूछेगा तो जो instalment का हम आपको वैल्यू बताएंगे वही आपको बताना, वही हर साल आप देंगे। देखो एसआई का instalment हर साल इक्वल नहीं होता है, एसआई का instalment हर साल इक्वल नहीं होता है, हर साल उसका instalment का वैल्यू है प्लस उसका इंटरेस्ट ऐड होते चला जाता है। ये बात आप याद करके रखेंगे। एसआई और सीआई में यही डिफरेंस है। देखो सीआई का instalment का एक बार फिर से समझ लो, सीआई का instalment है जी, उसका जो instalment है उसमें ऑलरेडी क्या इंक्लूडेड है, उसका इंटरेस्ट, वो सब मिला के दे दिया होता है। आप देखेंगे ना क्रेडिट कार्ड का स्टेटमेंट आता है, उसमें ध्यान से देखेंगे तो आपको पूरा का पूरा समझ में आ जाएगा। लेकिन जनरली बैंक ना सीआई का instalment पे देता है, एसआई का instalment नहीं देता। ये सब हमारे, हम लोग के आसपास में एसआई का instalment ना के बराबर घूम रहा है, ना के बराबर घूम रहा है। तो मैं आपको क्या समझा रहा, वो जो instalment आता है एसआई का instalment, वो हर साल इक्वल नहीं होता है। पहले साल कुछ और देना है, दूसरे साल कुछ और देना है, तीसरे साल कुछ और देना है, या तीसरे महीना कुछ और देना है, ये सब बात आप समझ के रखेंगे। उसमें क्या होता है, हमेशा इंटरेस्ट भी इंक्लूडेड होता चला जाता है। ठीक है जी, चलो आओ शुरुआत करते हैं जी शुरू से। देखो मेरे भाई, ये देखो तुम्हारे सामने पहला सवाल जी आ टपका। अब देखो पहला सवाल क्या है, calculate the annual instalment required to pay off the डेप्ट ऑफ रुपीज छह सौ तीस due in three years at five percent S I. कहने का क्या मतलब है जी, 630 रुपये है ना, उसको 5% के इंटरेस्ट के साथ 3 साल में हमको लौटाना है, वो भी क्या जी, ईच instalment पे, मतलब तीन अलग अलग instalment पे। अब समझो ये जो 630 रुपये ये डेप्ट है, ये 630 रुपये वो उस पर कर्ज है, और इसी 630 में क्या इंक्लूडेड है जी, उसका इंटरेस्ट भी इंक्लूडेड है। ये प्रिंसिपल नहीं है 630, इसमें जी इंटरेस्ट भी इंक्लूडेड है। ये बात आप याद करके रखेंगे, ठीक है ना। क्या बोला, 5% साधारण ब्याज पे 3 साल में दी 630 के ऋण का भुगतान करने के लिए आवश्यक वार्षिक किस्त की गणना करें। ये जो 630 है ना, ये तीनों instalment को मिला के जो इंटरेस्ट है वो सब कुछ ले ला के 630 रुपया है, ये प्रिंसिपल नहीं दिया हुआ है। और हम लोग को जनरली जो वहां पे हो रहा था सीआई वाले में, वहां प्रिंसिपल दे देता था या ईच instalment का वैल्यू देता था। ये बात आप समझे। आओ अब सवाल का जवाब कैसे आएगा देखना, तुम बस एक स्टेप मेरा देखना, पेपर में आप वही स्टेप फॉलो करना, एक लाइन में आंसर आ जाएगा। अभी देखो तो समझना, हम क्या करेंगे, हर साल का ईच instalment 100 मान के चलेंगे। हम क्या बोले, ईच instalment 100 मान के चलेंगे। चलो देवानंद कलम से शुरुआत किया जाए। देखो हम मानते हैं 3 साल है ना, 3 साल है तो हम मानते हैं लेट ईच instalment भी 100, समझो लेट ईच instalment भी 100। हम माने जी ईच instalment कितना, 100 रुपया है। अब देखो तो जो पहला साल हम instalment देने आएंगे ना वो 100 रुपया होगा, जो पहले साल हम instalment देने आएंगे वो 100 रुपया होगा। अब आप दूसरे साल पे, अब समझना, जब आप दूसरे साल जाएंगे ना instalment देने, जब आप दूसरे साल पैसा देने जाएंगे तो बोलेगा देखो ये जो तुम पहला साल जो हमको 100 रुपये स्टार्टिंग में जो दिए थे ये तो ठीक है, वो तो instalment है तुम्हारा। जब दूसरे साल आए यही 100 रुपया जो तुम अगर पहले साल ही दे दिए होते, यही 100 रुपया जो तुम पहले साल ही दे दिए होते तो इंटरेस्ट तुमसे नहीं लेते, लेकिन तुम एक साल के बाद आए हो हमको देने, एक साल के बाद आए हो देने, तो 100 पे 5% इंटरेस्ट दो, मतलब कितना रुपया दो हमको, 105 रुपया दो। अब देखो तीसरा साल है, अब तीसरे साल में भी मान लो अगर हम 100 रुपया लेके जाएंगे तो बोलेगा देखो ये जो तुम 100 रुपया देने आए हो ये अगर तुम 2 साल पहले ही दे दिए होते, क्योंकि तीसरे साल हम गए थे ना तो 2 साल पहले हम दे दिए होते तभी तो स्टार्टिंग में मेरा सब कुछ अद्धी बद्धी हो गया होता, लेकिन ये जो 100 रुपये ये हम 2 साल के बाद आए हैं देने, इसका मतलब हम 5% इंटरेस्ट 2 बार देंगे, मतलब कितना देंगे जी, 110 देंगे। समझ पाए क्या? अगर नहीं समझ पाए तो इतना तुम समझ लो, पहले साल में 100 रखेंगे और बस जो भी आपका ये रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसको ऐड करते चले जाएंगे सेकेंड में, थर्ड में, फोर्थ में, वो आपका ये, ये क्या कहते हैं ईच instalment वाला पीरियड विथ इंक्लूडेड इंटरेस्ट आते रहेगा। लेकिन ईच instalment क्या है जी, 100 है, ठीक है ना।
चलो तो देखो यहाँ पे सौ रुपया प्लस एक सौ पाँच रुपया प्लस एक सौ दस रुपया दोगे ना, ये इसका पूरा कर्ज सध जाएगा, ये इसका पूरा का पूरा कर्ज सध जाएगा। अब देखो कर्ज का ही रुपया कितना है, छह सौ तीस रुपया, इसको ऐड करो, ऐड करोगे खूनी कलम से देखो तो सौ प्लस एक सौ पाँच प्लस एक सौ दस कितना आ गया मेरे भाई, तीन सौ पंद्रह। तो मेरे हिसाब से तीन सौ पंद्रह रुपया कर्ज लिए हैं विथ इंटरेस्ट, लेकिन पेपर में कितना दिया हुआ है, छह सौ तीस रुपया। तो तीन सौ पंद्रह का वैल्यू कितना है, छह सौ तीस। एक का बोलो, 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 एक का वैल्यू बोलो, बोलो गुरुजी तो डायरेक्ट दुए बार में कट जाएगा। एक का वैल्यू कितना आ गया, दो। तो ईच INSTALMENT कितना माने थे, सौ माने थे। तो ईच INSTALMENT कितना हो गया तुम्हारा, ईच INSTALMENT कितना हो गया तुम्हारा, दो गुने सौ, डेट इज दो सौ। यही तुम्हारे सवाल की सुंदर से जवाब है, बाहुबली तुम बन गए, ऑप्शन बी। समझ पाए क्या? अब समझो, पहले साल का INSTALMENT हम सौ माने हैं, दूसरे साल का भी सौ माने, तीसरे साल का भी सौ माने। कब? जब हम कोई सब कुछ एक के बार दे दिए होते बिना इंटरेस्ट, मतलब हम सोच रहे सब कुछ अगर पहली बार ही दे दिए होते तो इंटरेस्ट वगैरह नहीं लग रहा होता। अब चलो, जब हम पहला साल सौ रुपया दिए तो वो मेरा ईच INSTALMENT है, पहले साल हम सौ रुपया दिए। जब हम दूसरे साल गए देने उसको रुपया, तो बोला अरे भाई एक काम करो, ये जो तुम सौ रुपया लेके आए हो इसको अगर तुम पहले साल ही दे दिए होते, इसको अगर तुम पहले साल ही दे दिए होते मतलब इंटरेस्ट तुमसे नहीं लेते। तो एक साल लेट आए हो तो पाँच परसेंट ब्याज दे दो, जब तीसरे साल में गए तो दो साल लेट आए हो तो दो बार तुम पाँच परसेंट का ब्याज दो, ठीक है ना। देखो पेपर में कभी-कभी ईच INSTALMENT का भी वैल्यू दे सकता है और कभी-कभी आपसे टोटल आपका कर्ज जितना हुआ है विथ इंटरेस्ट वो सब दे सकता है। अच्छा एक बात देखो, ईच INSTALMENT दो सौ रुपया है, ईच INSTALMENT दो सौ रुपया है, और तीन गो दोगे तो दो सौ तीन छह सौ, छह सौ रुपया पूरा, तीस रुपया कहाँ है? तो आप समझे ना, ये जो दो सौ रुपया ये ईच INSTALMENT का वैल्यू है, लेकिन जब हम साल में अगले साल पैसा देने जाएंगे तो हम विथ इंटरेस्ट भी लेके जाएंगे। आया समझ में? यस सर। चलिए अगर कम समझ में आए तो अगला वाला सवाल तुम देखो, अगला वाला सवाल खूनी कलम से लिखा गया है, ये तुम्हें समझ में आएगा। देखो अब बोल रहा है आठ सौ अड़तालीस रुपया को चार साल में चार परसेंट वर्ष से चार बार वार्षिक किस्त है उसमें आपको पे करना है। समान किस्त की राशि ज्ञात कीजिए जिसकी वार्षिक भुगतान चार परसेंट प्रति वर्ष साधारण ब्याज की दर से चार वर्ष में आठ सौ अड़तालीस रुपये का ऋण भुगतान करेगा। मतलब ये जो आठ सौ अड़तालीस है ये कर्ज का अमाउंट है विथ इंटरेस्ट। यस सर। तो पहले साल में जो हम प्रिंसिपल नहीं, ईच INSTALMENT देखो तो ईच INSTALMENT आपको लिखना नहीं होगा, बस तो आपको हम समझा रहे हैं इसलिए हम लिख दे रहे हैं। ईच INSTALMENT कितना मान रहे हैं जी, सौ रुपया मान रहे हैं। आइए तो पहले साल में सौ रुपया दिए, दूसरे साल में आओ, दूसरे साल में एक साल लेट लेके गए तो एक सौ चार रुपया आ जाएगा। तीसरे साल में बताओ फिर एक सौ आठ रुपया आ जाएगा, और चौथे साल में कितना आ जाएगा, एक सौ बारह रुपया आ जाएगा। नहीं आया समझ में? चलो तुम्हें समझाते हैं। पहला INSTALMENT सौ रुपया है, जब तुम दूसरा INSTALMENT गए देने तो एक साल लेट गए तो चार परसेंट ब्याज दे दो सौ रुपया पे। जब तुम तीसरा जब तुम तीसरा INSTALMENT लेके गए तो दो साल लेट गए, दो साल लेट गए तो दो साल तक चार परसेंट का इंटरेस्ट दे दो, तो दो चौके आठ, आठ रुपया। अब भाई तुम चौथा INSTALMENT लेके गए सौ रुपया देने तो बोलेगा बड़ा तेज बनते हो, हाँ तीन साल पहले आते तो तुमसे पैसा नहीं लेते इंटरेस्ट का, लेकिन तुम तीन साल लेट आए हो तो चार परसेंट तीन बार दो हमको सौ रुपया पे, मतलब बारह रुपया दो। ये सर अब आया समझ में। अब इन सबको जोड़ो, क्योंकि वो जो आठ सौ अड़तालीस रुपये वो पता है क्या है, वो है जी तुम्हारा पूरा पूरा कर्ज वाला राशि। अब देखो इनको अगर जोड़ोगे खूनी कलम से जोड़ोगे तो कितना आएगा टोटल आपका आएगा चार बारह आठ बीस चार चौबीस, चार सौ चौबीस रुपया। अब चलो मेरा चार सौ चौबीस पेपर में कितने के बराबर है, आठ सौ अड़तालीस के बराबर है। एक का वैल्यू दो। सर इतना आसान आसान डेटा आएगा या ब्रो, तो सौ का वैल्यू कितना दो सौ, ऑप्शन तुम्हारा ए। समझ पाए क्या? अब देखो अब तुम्हें गुरु दक्षिणा देने का समय आ चुका हुआ है। अभी तुम हमें तीसरे वाले सवाल पे गुरु दक्षिणा दे के जरा हमें बताओ, पैसा नहीं सवाल का जवाब। देखो सवाल नंबर तीन क्या है, तुम वीडियो पॉज करो बनाओ, वीडियो पॉज करके बनाओ। बारह परसेंट साधारण ब्याज पे पांच वर्ष में दे इतना रुपया का ऋण भुगतान करने के लिए आवश्यक किस्त कितना है। मतलब ये जो इक्कीस हजार अस्सी रुपये ये बताओ क्या है, ये है तुम्हारा विथ इंक्लूडेड इंटरेस्ट कर्ज वाला अमाउंट। यस, अब पांच बार इंटरेस्ट तुम्हें पांच INSTALMENT में देना है, तो तुम क्या करोगे, पहला INSTALMENT कितना मानोगे जी, पहला INSTALMENT सौ मानोगे, तो दूसरा कितना मानोगे, बारह परसेंट है ना, तो एक सौ बारह। तीसरी बार क्या मानोगे, एक सौ चौबीस। चौथी बार क्या मानोगे, बारह है तो एक सौ छत्तीस। और बताओ पांचवी बार क्या मानोगे, बताओगे, एक सौ अड़तालीस। हो गया। सब में बारह बारह ऐड करते जाना, जितना साल जाएंगे उतनी बार बारह ऐड करते चले जाना, बात खत्म। देखो कभी कभी तुम्हें ईच INSTALMENT का वैल्यू देता तो INSTALMENT में ही हर साल इंटरेस्ट ऐड करते चले जाते, वो तुम्हारा देय राशि हो जाता, कितना कर्जा लिए थे। अभी देखो जो इक्कीस हजार अस्सी है वो क्या इन सब के जोड़ का वैल्यू है। इन सबको जोड़ो तो कितना आता है, चलो इन सबको जोड़ो, इन सबको जोड़ने का तरीका बताएं। देखो अड़तालीस और छत्तीस कितना आ गया तुम्हारा, चौरासी, चौरासी और चौबीस तुम्हारा कितना आ गया, अंठानवे, और अंठानवे और बारह कितना आ गया, हमको लगता है गलती जोड़ है, जोड़ो तो देखो आ, ये देखो ऐसे जोड़ रहे हो तुम, मैं बताऊं अगर मैं पेपर में बैठूं तो मैं कैसे जोड़ू, मैं इसको ऐसे जोड़ू भाई, चौबीस और छत्तीस साठ, यस सर, अड़तालीस बाईस, अड़तालीस और बारह साठ, साठ साठ एक सौ बीस, तो पाँच सौ प्लस एक सौ बीस छह सौ बीस। ये क्या था सर? हाँ जोड़ लो ना, देखो जिसके लास्ट पे जीरो आ जाए वो जोड़ने में बहुत आसान है। तो अड़तालीस बारह साठ, छत्तीस चौबीस साठ, तो साठ और साठ एक सौ बीस, ये तो भी इंटरेस्ट आ गया।
और सौ सौ अगर हर बार ऐड करेंगे तो सौ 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 पाँच सौ, पाँच सौ प्लस एक सौ बीस छः सौ बीस। और अगर तुम्हें नहीं समझ में आया सबको जोड़ लो ना यार, क्या उतना स्ट्रेस लेना है। छः सौ बीस और छः सौ बीस का वैल्यू कितना देवे, इक्कीस हजार अस्सी। चलो खूनी कलम का इस्तेमाल करते हैं। तो 620 का वैल्यू है मित्र इक्कीस हजार अस्सी, यहाँ से एक का वैल्यू कितना आएगा इक्कीस हजार अस्सी में किससे डिवाइड कर दोगे 620 से। चलो देवानंद कलम से काटते हैं, अब बासठ से काट दी इसको, बासठ दिया कितना होता है एक सौ छियासी, एक सौ छियासी है कि चौदह इधर से दस उधर से चौबीस, दो सौ अड़तालीस, चार बार में कटेगा। एक का वैल्यू चौंतीस, जब एक का वैल्यू चौंतीस आ गया तो तुमसे ईच इंटरेस्ट पूछा है ना, और each interest sorry each instalment पूछा है, और ईच instalment कितना है तुम्हारा सौ, तो सौ का वैल्यू कितना आ जाएगा चौंतीस सौ। हो गया तुम्हारे सवाल का जवाब आ गया। समझ पाए क्या? या पहले साल तुमने instalment कितना दिया सौ, दूसरे साल भी सौ ही होता अगर कोई इंटरेस्ट नहीं होता, लेकिन जब दूसरे साल जाओगे तो एक साल लेट गए तो सौ से एक सौ बारह, तीसरे साल गए तो दो साल लेट गए तुम, तो मतलब दो साल तुम लेट गए तो बारह परसेंट दो बार, जब तुम चौथे साल गए तो तीन बार लेट गए मतलब बारह परसेंट तीन बार, जब पांचवें साल गए तो चार बार, चार साल लेट गए तुम मतलब बारह परसेंट चार बार, और उन सबको जोड़ो छह सौ बीस आ गया, छह सौ बीस का वैल्यू दिया हुआ इक्कीस हजार अस्सी, एक का वैल्यू निकाल के सौ निकाल दो, हो गया। इतने ही आसान सवाल आते हैं instalment के तुम्हारे पेपर में। तुम्हें मजाक लग रहा है तो तुम जाओ ढूंढो प्रीवियस ईयर में, मिल जाएंगे तुम्हें अक्सर ऐसे सवाल। अभी देखो यहाँ पे मैंने इस सवाल में क्या किया ना, इस सवाल में इंटरेस्ट ही ये सॉरी instalment ही दे रखा है, इस सवाल में मैंने instalment ही दे रखा है और हमें पांच साल में पे करना है विद पांच परसेंट इंटरेस्ट पे। तो जब सौ मानते थे ना, इस बार हम सौ नहीं मानेंगे। जब instalment तुमको पता ही है तो उसी पे काम कर दो, जब instalment तुमको पता ही है तो उसी पे काम कर दो। यस सर, आप तो सही बात बोल रहे हैं। जब instalment पता है तो क्यों दो सौ क्यों सौ मानेंगे, जब instalment पता है तो उसी को लेके चल लो। तो देखो, तो पहले साल कितना दोगे तुम दो सौ रुपया, और दूसरे साल कितना दोगे, देखो पांच साल तक जाना है, दूसरे साल क्या आएगा दो सौ का पांच परसेंट दस रुपया मतलब दो सौ दस। तीसरे साल आओगे तो बताओ क्या आएगा, तीसरे साल आएगा फिर तुम्हारा पांच परसेंट दो बार आएगा, ठीक है ना। तो पांच परसेंट दो सौ का कितना आता है दस, तो दस दस बीस हो जाएगा। यस सर। तो बताओ अगला साल क्या आएगा बताओ, सॉरी अगली ये तुम्हारा चार होगा ना, वेट संगति का असर, ये तुम्हारा कितना आ गया दो सौ तीस, अब पांचवा साल कितना आ गया दो सौ चालीस। नहीं आया समझ में? देखो पहला साल दो सौ रुपया, दूसरा साल दो सौ प्लस दो सौ का पाँच परसेंट, तीसरा साल दो सौ प्लस दो सौ का पाँच परसेंट दो बार। समझ पाए क्या? तो देखो दो सौ का पाँच परसेंट मतलब दस रुपया ब्याज लग रहा है, तो हमको पता है ना हर बार ऐड करते चले जाएंगे। पांच रुपया मत जोड़ देना, दो सौ का पाँच परसेंट, दो सौ का पाँच, अच्छा बहुत लोग को दिक्कत हो रहा है ना, चलो दो सौ को पाँच परसेंट कितना आ गया दस।
ठीक है ना, 100 का 5% 5 होता था। अब आया समझ में? अब आओ देखो, अब इन सबको जोड़ दो, यही तो तुम्हारा विथ इंटरेस्ट, विथ इंटरेस्ट तुम्हारा कर्ज की राशि पता चल जाएगी भाई। अब सर राशि का नाम मत लीजिए सर। देखो 40 30 70 20 90 100 दो सौ पंचे एक हजार, एक हजार प्लस एक सौ ग्यारह सौ, that is option number A हो गया, आंसर आ गया। तुम 100 भी मान के बना सकते थे, 100 मान के बता दें, चलो तुम टेंशन मत लो गुरुजी, हम तो 100 मान के बनाए थे। तो चलो 100, 100 का 5% एक, 5 रुपया तो 105, 110, 115 और 120, 1 2 3 4 5, 5 बार है। अभी देखो इन सबको जोड़ दो तो कितना आ गया, 20 15 35, द पैंतीस पाँच चालीस दस पचास, मतलब कितना आ गया 550। ये तुम्हारा कर्ज वाली राशि आ गई। अब यहाँ पे 100 का वैल्यू कितना दिया हुआ है, 200 रुपया दिया हुआ है। 100 का वैल्यू कितना है, 200 रुपया, तो एक का वैल्यू कितना आ गया 2, ये 550 का वैल्यू कितना आ गया, 550 गुने 2, दैट इज 1100 हो गया, तुम्हारा आंसर आ गया। समझ पाई क्या? विथ इंटरेस्ट, जब instalment देगा तब भी हमें पता चल जाएगा काम कैसे होता है। ठीक है दोस्त, चलो आगे बढ़ते हैं और अगला एकदम खूबसूरत सवाल पे आपके जैसा ही सवाल लेके आते हैं। अभी आओ, अब आओ देखो, ये तो तुम्हारा एक टाइप खत्म हो गया, instalment का एक टाइप खत्म हो गया। मैं 3 सवाल आया, 5 6 7, ये दूसरे टाइप का सवाल है और यही दोनों सवाल अपने पेपर में अक्सर आते रहते हैं, बट पेपर में 1 से लेके 4 ही सबसे ज्यादा पूछा जाता है। 5 6 7 जो इस वीडियो का सवाल है वो थोड़ा कम आता है, लेकिन आता है, इसके अलावा पेपर में नहीं आता instalment का सवाल, ठीक है ना। देखिए मैं आपको ये सब टॉपिक इसलिए करा रहा हूँ, एक तो मेरा हॉबी हो गया पढ़ाना, और दूसरा चीज़ जैसे मान लीजिए अगर किसी के लिए आप सेल्फलेसली काम करेंगे ना तो बहुत मजा आता है। देखिए मेरे हिसाब से हम जैसे सोचते हैं, जो हम किसी से बेहतर क्या बने, किसी के लिए बेहतर हो जाए तो ठीक है, अब मान लीजिए आप किसी का बेहतर कर दे तो बहुत मजा आता है। तो ये सब जो छोटा-छोटा टॉपिक है ना पेपर में अक्सर आते रहता है और आपका हमेशा सवाल का जवाब गलत हो जाएगा। अगर आप अच्छे से देखेंगे तो पूरा का पूरा आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलो आओ अब देखो सवाल नंबर 5 क्या है। An amount of 1150 is to be paid into 3 monthly installment. Find the rate of interest if each installment is of rupees 400. ये देखिए अब आप समझो, अब आपको पता चल जाएगा इस 1150 में इंटरेस्ट इंक्लूडेड है कि नहीं है, अभी तुम्हें पता चल जाएगा। देखो ईच instalment 400 रुपया दिया हुआ है और 3 बार तुम पे करोगे तो 400 तिया 1200। अच्छा सर बोला तो 1150 रुपया है, पे कर दिए 1200 रुपया, मतलब ये 1150 का प्रिंसिपल है और वो जो 1200 रुपया आया वो टोटल इंटरेस्ट मिला के है, मतलब 1150 देना है, दे दिए 1200, मतलब 50 रुपये इंटरेस्ट आया। और ये जो 50 रुपये इंटरेस्ट आया है ना, ये सीधा 1150 पे नहीं आया, वो बारी बारी बचे बचे धीरे धीरे कमती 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 प्रिंसिपल का इंटरेस्ट है वो सब। देखो कैसे बनेगा समझना, कैसे बनेगा समझना मेरे भाई। चलो अब मस्त कलम लेते हैं।
देखो ग्यारह सौ पचास रुपया। अब देखो पहले तू ये समझो तुमको देना कितना ग्यारह सौ पचास, और तुम दे कितना दिए चार सौ गुने तीन बारह सौ, मतलब तुम जो यहाँ से इंटरेस्ट दोगे वो कितना दोगे इंटरेस्ट पचास रुपया। इसी पचास रुपया पे रेट ऑफ इंटरेस्ट निकल जाएगा। देखो ये पचास रुपये एक बार में नहीं, पचास रुपये तीन, तीन बराबर बराबर किस्त पे मिला के पचास रुपया इंटरेस्ट है, तीन बराबर बराबर किस्त पे मिला के पचास रुपया इंटरेस्ट है, ठीक है ना। अब आओ समझो, और हर किस्त के लिए ना प्रिंसिपल घटता चला जाए। अभी देखना कैसे, देखो अब आओ मेरे भाई, ये जो पचास रुपया इंटरेस्ट ये कैसे आएगा देखना, देखना। यहाँ पे मंथली instalment, इस बात को भी याद रखना, ईयरली instalment नहीं है। अभी आओ, जब तुम पहली बार, जब तुम पहली बार चार सौ रुपया देने आओगे, समझो मान लो आप ही से हम साढ़े ग्यारह सौ रुपया लिए और आप हमको बोले देखो गुरु जी आप हर महीने चार सौ रुपया ला के दीजिएगा, तो जब हम आपको पहला महीने के आखिरी में जाएंगे आपको चार सौ रुपया देने instalment वाला सिस्टम, तब आप बोलेगा ना अच्छा आप हमको पढ़ाएं तो इंटरेस्ट नहीं लेंगे, ऐसे थोड़ी ना होगा, यहाँ तो इंटरेस्ट लीजिएगा ना। तो उस जो चार सौ रुपया पे जो आप इंटरेस्ट लीजिएगा, जैसे मान लीजिए हम आपको देने गए, रुपया देने गए, तो रुपया देने गए तो बोलेगा देखिए ये जो आप आए हैं साढ़े ग्यारह सौ रुपये, देखो आप जो इंटरेस्ट देने आए हैं चाहे instalment देने आए हैं, उस पे ना साढ़े ग्यारह सौ रुपया का एक महीना का हमको इंटरेस्ट दीजिए। साढ़े ग्यारह सौ रुपया तीन महीने के लिए नहीं आपको दिए हैं, पहला महीना में आप हमको चार सौ दे देंगे तो दूसरा महीना में जो इंटरेस्ट देने आएंगे ना वो साढ़े ग्यारह सौ माइनस चार मतलब साढ़े सात सौ पे देंगे। फिर जब आप तीसरा महीना में आपको देने आएंगे तो साढ़े सात सौ रुपया प्रिंसिपल था, उसमें से चार सौ रुपया आपको दे दिए हैं तो पिछले महीना ही मतलब साढ़े तीन सौ रुपया पे इंटरेस्ट देने आएंगे। चलिए कम समझ में फिर समझाते हैं, फिर समझाते हैं। देखो ग्यारह सौ पचास रुपया आपका टोटल प्रिंसिपल है, ठीक है। जब आप उसको इंटरेस्ट पहला महीना में जो इंटरेस्ट देने आएंगे तो पहला महीना में इंटरेस्ट कितने पे देने आएंगे, ग्यारह सौ पचास पे देने आएंगे, चार सौ पे नहीं। वो चार सौ तो विथ इंटरेस्ट इंक्लूडेड अमाउंट है। तो ग्यारह सौ पचास पे पहला महीना का इंटरेस्ट आएगा। अभी देखो तुम्हें समझ में आ जाएगा, बस तुम वॉच करो, उन्हीं कलम से करते हैं। तो ग्यारह सौ पचास रेट तो आपको नहीं पता है, आर इंटू वन एक महीना और नीचे में सौ गुने बारह का है क्योंकि मंथली है, और जो आपका इंटरेस्ट है वो जो आर परसेंट मानते हैं वो क्या मानते हैं, ईयरली मानते हैं, यहाँ पे एक महीने का। अब आओ, जब आप देखो ये पहले महीने का, ये जो पहला महीना होगा उसका इंटरेस्ट है। अब जब दूसरा महीना जब हम पैसा लेके आएंगे तो उसमें कितना रुपये का इंटरेस्ट लीजिएगा, तो अब तो आपके पास साढ़े ग्यारह सौ रुपया नहीं रहा, हम तो आपको चार सौ रुपया दे चुके हैं ना, तो मेरे पास तो साढ़े सात सौ रुपया ही है, मेरे पास तो साढ़े सात सौ रुपया ही है। उस साढ़े सात सौ रुपया का अगले महीना आप हमसे इंटरेस्ट मांगिएगा। आया समझ में? देखिए पहला महीना जो था, पहला महीना तो आपका पूरा पैसा डूबा हुआ है मेरे पास। तो बोले देखो पहला महीना पे ना तुम हमारा सब पैसा का इंटरेस्ट दोगे, और जब तुम दूसरा महीना आओगे ना तो चार सौ रुपये जो तुम हमको दिए हो वो माइनस कर दो। अब तुम्हारे पास कितना रुपया जो हम दिए थे साढ़े सात सौ है, वो साढ़े सात सौ पे अगला महीना इंटरेस्ट दो। यस सर। और जब तुम तीसरा महीना आओगे तो साढ़े सात सौ में से फिर तुम चार सौ रुपया दूसरा महीना में दे चुके थे, तो बचा कितना तुम्हारा साढ़े तीन सौ रुपया। इस साढ़े तीन सौ रुपया पे आठ परसेंट से एक महीना का हम क्या देंगे जी, इंटरेस्ट देंगे। आया समझ में? यस सर। अब समझ में आया कैसे कैसे सिस्टम हो रहा है। इसी को बोलते पेशेंस। पेशेंस रखेंगे तो आपका सब आ जाएगा, सब सवाल का जवाब आ जाएगा। आइए मस्त कलम लेते हैं, इसको हम बोलते हैं साड़ी का कलम। देखिए साड़ी का कलर देखिए जनरली इसमें महिला या कोई भी लड़की ये सब सा-, इस कलर का ये पहने ना बहुत खूबसूरत लगती है। अब देखिए आप ये नहीं समझेंगे हम उल्टा डायरेक्शन में जा रहे हैं। इधर देखो, अब तुम यहाँ से कॉमन क्या ले सकते हैं, तो नीचे में आएगा सौ गुने बारह, बारह सौ आ जाएगा, और ऊपर में आर कॉमन है, आर बटे बारह सौ सब में से कॉमन ले लिए, और अंदर में क्या बचा जी बाबू, ग्यारह सौ पचास प्लस सात सौ पचास प्लस तीन सौ पचास। ठीक है, चलो तो पचास बराबर आर बटे बारह सौ गुने, अब साढ़े ग्यारह सौ प्लस सात सौ, ग्यारह सौ अठारह एक उन्नीस सौ, उन्नीस सौ और तीन सौ पचास कितना आ गया बाबू, बाईस सौ पचास आ गया। चलिए खूनी कलम से काटते हैं इसको जरा, कटेगा कि नहीं कटेगा? हाँ कटेगा। चलो पहले आर को लिख लेते हैं, ठीक है ना, आर को लिख लेते हैं। यहाँ से मेरे भाई आर का वैल्यू क्या आएगा, पचास गुने बारह सौ डिवाइडेड बाई बाईस सौ पचास। ठीक है दोस्त, काटो। चलिए एक जीरो से एक जीरो उड़ा देते हैं, फिर पच्चीस से काट देते हैं, एक कहाँ पच्चीस से काट देते हैं, पच्चीस से कितनी बार में, नौ बार में, अब पच्चीस चौके सौ, और कितना हो गया हो बीस, पच्चीस अट्ठे, हाँ हाँ हाँ। अब भाई दूसरे कलम से काटते हैं, तीन तिया नौ, तीन से सोलह बार में, सोलह पंचे अस्सी, अस्सी बटे तीन परसेंट। आया समझ में? समझ पा रहे हैं ना ऐसे ऐसे सवाल सब? यस यस। देखो अभी तक जो इससे पहले तक जो सवाल था उसमें या तो INSTALMENT देता था या तो आपका पूरा इंक्लूडेड इंटरेस्ट देता था, फिर बोलता था बताओ, तो सौ मान के बना देते थे, हमारे सवाल का जवाब चला आता था। ठीक है ना। अब आप देखो ये थोड़ा अच्छा सवाल था, अब थोड़ा अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल देखो, अगला सवाल तुम्हारे लिए है, ये तुम्हें बनाना है। देखो हमारे नाम भी लिखे हैं इस सवाल में, Nitesh purchases a track suit for rupees चौबीस सौ कैश और एक हजार cash down payment and two monthly instalment of rupees eight hundred each, find the rate of interest. देखो।
चौबीस सौ रुपया कैश में, या तो तुम कैश दे के ले जाओ, उसी समय पैसा दे दो, तब तुमसे कोई इंटरेस्ट नहीं लेंगे, या तो हजार रुपया डाउन पेमेंट कर दो और हर महीने दो, दो हर महीने दो महीने तक आठ आठ सौ रुपये ला के हमको दे दो। तो हजार रुपया पहले दिए, आठ आठ दूना सोलह सौ रुपया बाद में दिए, तो हजार सोलह छब्बीस सौ दे दिए हमको, हजार सोलह सौ छब्बीस सौ दे दिए हमको, और पैसा देना कितना था चौबीस सौ, तो कितना रुपया एक्स्ट्रा दिए जी इंटरेस्ट, दो सौ रुपया, वही दो सौ रुपया टुकड़ों में इंटरेस्ट आया है। और उसी का तो और बताना है। आओ चलो देखो बनाते हैं सवाल को, मस्त कलम लेते हैं। देखो चौबीस सौ रुपया हम मान लो उधारी लिए, उसमें से हजार रुपया उसी समय पे कर दिए, ठीक है ना, मतलब कितना बचा जी चौदह सौ रुपया। अब जो हमको इंटरेस्ट देना होगा इस चौदह सौ पे देना होगा, और हमने क्या किया आठ सौ दो बार दिया, मतलब सोलह सौ रुपया दिया, मतलब इसका ये मतलब है इंटरेस्ट हमने टोटल कितना रुपया दिया जी, दो सौ रुपया दिया इंटरेस्ट, ठीक है ना। आया समझ में? चौबीस सौ रुपया का था आपका सामान, उसमें से हजार रुपया उसी समय पेमेंट कर दिए, मतलब इसी चौदह सौ पे इंटरेस्ट का गणना होगा। और मैं आठ सौ रुपया आपसे हर दो महीने पे, मतलब हर दो, दो महीने तक मैं आठ आठ सौ रुपया आपसे लिया, मतलब सोलह सौ रुपया लिया, तो आप इंटरेस्ट कितना देंगे दो सौ रुपया। क्या दो सौ रुपये एक बार में दिए? नहीं, मंथली वाइज करके आप instalment मिला के दिए। यस सर, अब हमको आया समझ में, ये जो दो सौ रुपया है, रुक जाओ ये थोड़ा हल्का कलर हो गया, हाँ अब ये जो दो सौ रुपया है ये दो अलग अलग किस्त का इंटरेस्ट है, ठीक है ना। अब आइए, तो जब आप बोलिएगा गुरुजी जब आप पहला instalment देने आइएगा हमको, मान लीजिए हम ही आपसे पैसा उधार लिए हैं, अब मान लीजिए जब हम आपको पहला instalment देने आएंगे तो बोलेगा देखिए ये जो आप हमको पैसा देने आए ना, इस पे इंटरेस्ट ना पूरा महीना, मतलब एक महीना का ना इस चौदह सौ रुपया का दीजिए, एक महीना तक चौदह सौ रुपया का दीजिए, क्योंकि आप तो हमसे चौदह सौ रुपया लेके गए हैं, तो जो पहला महीना आएगा तो चौदह सौ का इंटरेस्ट दीजिएगा ना, अगला महीना ना कुछ रुपया कम का इंटरेस्ट दीजिएगा। यस सर, तो आओ, तो इस चौदह सौ रुपया पे आर परसेंट से एक महीना का ब्याज कितना होगा, चौदह सौ गुने आर गुने एक बटे सौ गुने बारह, मंथली instalment है बेटा। अब देखो जब हम आपको अगला महीना जब हम पैसा क्लियर करने आएंगे तो पहला महीना तो हम आपको आठ सौ रुपया दे चुके हैं, तो मतलब छह सौ रुपया आपका प्रिंसिपल बचा, और इसी छह सौ रुपया पे आप हमसे ब्याज लीजिएगा ना, आपके घर से तो चौदह सौ रुपया गया, उस चौदह सौ में से बोलिएगा देखिए तुम हमको आठ सौ दे चुके हो, तो जो छह सौ बचा उस पे इंटरेस्ट दो। यस सर, तो छह सौ गुने आर गुने एक बटे सौ गुने बारह। अब आओ चलो।
अभी आइए 200 बराबर ये जो कटेगा वो काट डालो इसको। यहाँ पे एक काम करो, काटो मत, आर बटे बारह सौ हर बार यही कॉमन लेना आसानी होगा, और ताकि आगे जो सवाल है वो उसमें भी तुम्हारा दिमाग पूरा का पूरा चले। अब आइए देखिए यहाँ पे 200 बराबर आर बटे बारह सौ गुने चौदह सौ प्लस छह सौ कितना होगा, हो दो हजार होगा। अब आइए देवानंद कलम से काटते 200 से 10 बार में ये एगो जीरो, आर का वैल्यू आ गया 120 percent, that is option number B. अब बन गए बाहुबली, समझ पाए ना? हमको लगता है हम समझाने में कामयाब हो रहे हैं आपको। अगर ये सब समझ गए ना, आइए अगला एकदम बहुत फेमस सवाल है, हर किताब में हर प्रीवियस ईयर में आप ये सब देखिएगा, ये वाला सवाल हर जगह ये सवाल आता है। हम तो बोलेंगे आप इसका आंसर भाई याद कर लीजिए, दो सौ चालीस बटे ग्यारह परसेंट, हम तो आंसर याद करके गए थे पेपर में, भले आज तक टकराया नहीं एक बार। इस सवाल मेरे एग्जाम में जितनी बार मेंस फी दी आज तक नहीं आया है, लेकिन अक्सर आते रहते, टेस्ट वगैरह में अक्सर आते रहते, मिल जाएंगे। कोई आपसे एसआई का बोलेगा सवाल का टेस्ट ले लेगा आपसे। देखो कोई आपका टेस्ट लेगा तो आप नहीं देंगे टेस्ट उसका, एग्जाम का टेस्ट देंगे, तेरे सवाल का काहे देंगे? आप कोई सवाल दे बनाने के लिए तो आप ज्यादा दिमाग नहीं लगाएंगे, नहीं बनेगा छोड़ देंगे, आप सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस ईयर पे कूदे रहेंगे। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं ना, डीमोटिवेट करने के लिए ना इधर उधर से सवाल जब नहीं बनता तो आपको ला के दे देंगे। आप ये काम करेंगे नहीं, बनाएंगे नहीं। आप बोलेंगे है तो तुम किताब में दिखाओ प्रीवियस ईयर कहाँ है, अगर प्रीवियस ईयर है तो बनाएंगे नहीं तो नहीं बनाएंगे। ये कैरेक्टर डेवलप कर लीजिए। बहुत सारे इंस्टाग्राम, इंस्टा, फेसबुक, टेलीग्राम, इन सब पे सवाल मिलते रहेंगे अगर आप ग्रुप से फॉलो किए तो। उन सब के सवाल का जवाब आप नहीं देंगे, पता चलेगा दो तीन घंटा बीत गया, एक आधों को सवाल नहीं बना। इन सब से बाहर करिए, इधर उधर के सवाल को मत बनाइए, सिर्फ और सिर्फ कहाँ स्टिक कीजिए जी प्रीवियस ईयर पे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे, जितने बच्चे का सिलेक्शन होता है सिर्फ प्रीवियस ईयर बना के ले लेते हैं, इधर उधर तूफानी का कार्यक्रम नहीं करते वो लोग। आप भी नहीं करेंगे ये सब काम, ठीक है। आओ देखो ये सवाल देखो, दस रुपया को ग्यारह मंथली INSTALMENT पे पे करना है और find the rate of interest if each instalment is rupees one, और प्रत्येक INSTALMENT कितना, एक रुपया। अभी देखो ग्यारह बार पे करना है तो ग्यारह गुने की ग्यारह रुपया पे कर देंगे, लेकिन पे करना कितना था, दस रुपये, तो इंटरेस्ट कितना लगा, एक रुपया। यही एक रुपया ग्यारह महीना तक धीरे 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 हर INSTALMENT पे आते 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 मिल गया एक रुपया का ब्याज। डायरेक्ट एक रुपया नहीं मिला है, प्रिंसिपल घटता जाएगा घटता जाएगा घटता जाएगा, उसी पे इन rate of interest R percent R percent R percent R percent होके सब हर जगह से कलेक्ट होके तब जाके एक रुपया इंटरेस्ट मिलेगा। आया ना समझ में? बोलता बारह महीने के बाद डायरेक्ट दिए तो इंटरेस्ट बढ़ाई, तो डायरेक्ट लगाते एस आई बराबर P I P into R into T by hundred. देखो मैं आपको कोई एस आई नहीं पढ़ा रहा, एस आई में एक स्पेशल टॉपिक INSTALMENT में वो करवा रहा, ठीक है। देखो अब देना कितना है बताओ, <clears throat> देना है।
दस, दे दिए दे दिए ग्यारह, मतलब बेटा यहाँ पे INSTALMENT कितनी है, सॉरी इंटरेस्ट कितना आ गया, एक रुपया आ गया। इंटरेस्ट कितना आ गया, एक रुपया आ गया, ब्याज एक रुपया आ गया। अब आइए, ये एक रुपया ब्याज डायरेक्ट नहीं आया है, अब समझना होगा, यहीं से तुम्हारा कॉन्सेप्ट है। ये एक रुपया ब्याज देखो धीरे धीरे आया है, समझना। आओ, जब तुम पहला महीना मान लो आपसे हम दस रुपया ब्याज लिए हैं और दस रुपया आपसे हम मान लो दस रुपया उधार लिए हैं, तो अब मैं आपको जो पहला महीना एक रुपया देने जाऊंगा तो एक रुपया क्या है, एक रुपया में प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट दोनों इंक्लूडेड है। एक रुपये में प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट दोनों इंक्लूडेड है, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे, अब समझना, तो यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं, तो जब जो पहला महीना जब हम आपको पैसा देने जाएंगे तो उस बार तो संपूर्ण राशि पे आपको इंटरेस्ट देंगे। यस सर, आइए मैं ये कलम, ये कलम ले रहा, अरे सर कलम लीजिए ना। चलो दस रुपया पे आर परसेंट से एक महीना का ब्याज देंगे सौ गुने। आया समझ में? अब आइए, जब आप अगली बार आएंगे देने तो बोलिएगा गुरुजी एक रुपया आप हमको दे चुके थे, तो अगली बार आप ना एक रुपया कम दीजिएगा, मतलब नौ गुने आर गुने एक बटे सौ गुने बारह, मतलब एक रुपया कम पे इंटरेस्ट हमको दीजिएगा, ठीक है ना। जब हम अगली बार आएंगे तो फिर बोलेगा गुरुजी एक रुपया फिर पिछले महीना कम दिए थे, दे दिए थे, तो अब की बार हम आपसे आठे रुपया पे इंटरेस्ट लेंगे। कितना बार इंटरेस्ट लेना है टोटल? ग्यारह बार। अभी तीने बार पूरा इसे करते करते ग्यारह ले जाएंगे। अब आइए अगली बार जब आएंगे तो फिर एक रुपया हाँ पहले दे चुके हैं, तो क्या कहिएगा साते रुपया पे इस पर इंटरेस्ट लीजिएगा, सात गुने आर गुने एक बटे सौ गुने बारह। अगली बार बेटा क्या होगा, फिर एक रुपया कम दीजिएगा, छह गुने आर गुने एक बटे सौ गुने बारह। देखो फार्मूला सभी डायरेक्ट है, मैं फार्मूला पे ज्यादा विश्वास नहीं करता भाई, एडवांस एडवांस इन सब में फार्मूला आता है, अर्थमेटिक में फार्मूला बकवास है। अब यहाँ देखो, यहाँ पे फिर एक रुपया कम पे आपको हम इंटरेस्ट देंगे, पांच गुने आर गुने एक बटे सौ गुने बारह। एक बार चेक कर लो कितना बार दे चुके हो, एक दो तीन चार पाँच छः, छह बार दे चुके, पांच बार और चाहिए, एक रुपया फिर कम दोगे अब, एक रुपया कम पे, मतलब चार गुने आर गुने एक बटे सौ गुने बारह। अगली बार एक रुपया कम पे तो तीन गुने आर गुने एक बटे सौ गुने बारह। फिर अगली बार फिर एक कम पे दो गुने आर गुने एक बटे सौ गुने बारह। चेक कर लो कितना हो गया है, ऊपर तीन तीन छः तीन नौ, नीचे नौ गो हो, अच्छा नौ बार हो चुका हुआ, अब दो बार और बचा हुआ है। अगली बार फिर एक रुपया कम पे एक गुने आर गुने एक बटे सौ गुने बारह। और अगली बार फिर, क्योंकि अभी द-, दस हुआ, एक बार और इंटरेस्ट देना है, एक रुपया कम पे, मतलब इस बार जीरो रुपया प्रिंसिपल हो गया। इस बार जीरो रुपया पे होता है, आता है, अक्सर आता है ऐसे सवाल, यहाँ पे प्रिंसिपल ही जीरो हो गया। हाँ, उस महीना आपको इंटरेस्ट नहीं लगा है, लेकिन आपसे पूरा का पूरा बोला गया ग्यारह बार आपसे लेंगे। समझ पाए क्या?
पहली महीना, पहला महीना ब्याज आपसे दस रुपया पे लिया, अगला महीना नौ पे लिया, अगला महीना आठ पे लिया, ऐसे करते करते ग्यारह महीने तक ब्याज लेगा। मान लो तो ग्यारहवा महीना प्रिंसिपल जीरो हो जा रहा है, ग्यारहवा महीना प्रिंसिपल जीरो हो जा रहा है, लेकिन वो सारा का सारा इंटरेस्ट इंक्लूडेड है उसमें, प्रिंसिपल जीरो हो जा रहा है। इसका ये मतलब थोड़ी ना आप दसवें महीना में दस रुपया देके लटक जाइएगा, ग्यारहवां महीना आपको एक रुपया देना है, ठीक है ना। अब आओ, अब समझो यहाँ से brother क्या होगा। चलो दूसरा कलम लेते हैं, क्या कॉमन लोगे बताओ, आर बटे, अच्छा रुक जाओ इसको थोड़ा ऊपर ले आते हैं। हाँ सर अब मजा आ रहा है सर, कितना मस्त लग रहा है एकदम तीर वाइज। इधर देखो बेटा, आर बटे बारह सौ इंटू अंदर में आएगा दस नौ आठ सात छ पाँच चार तीन। अब जोड़ने मत लगना सबको, एपी लगा दो यहाँ, यहाँ एपी लगा दो। तो तुमको पता है ना टोटल टर्म कितना यहाँ पे दस है, तो एस एन का फॉर्मूला क्या होता है बताओ, एस एन का फॉर्मूला था N by two into first term plus last term. Yes sir, तो टोटल टर्म यहाँ पे दस है, तो दस बटे दो गुने फर्स्ट टर्म दस है और लास्ट टर्म एक है। आइए अब हम लोग ना देवानंद कलम लेते हैं, आर बराबर एक जीरो से एक जीरो उड़ा दो, आर बटे दो सौ चालीस इंटू कितना बाबू ग्यारह आ गया। यस सर, और यहाँ से आर बराबर कितना आ गया दो सौ चालीस बटे ग्यारह परसेंट। हो गया तुम्हारे सवाल का जवाब आ गया। यही तुम्हारा था पूरा एसआई का instalment. आया समझ में? ये पूरा क्या था जी एसआई का instalment. और पेपर में आते हैं ये सब ऐसे सवाल, ये जो सातवां नंबर सवाल ये सब थोड़ा कम आता है, ज्यादातर सवाल एक दो तीन चार, वही चार सवाल पेपर में अक्सर रिपीट करते रहते हैं। और वहां से अगर सवाल नहीं आएगा तो सीआई का instalment से सवाल आ जाएगा। और अगर आप ये दोनों वीडियो, ये वाला वीडियो और सीआई का instalment, ये दोनों वीडियो देख लेंगे ना, तो पेपर में कभी भी आप instalment के सवाल से पीछे नहीं हटेंगे। आप वहीं पे उससे पंगा लेंगे, हराएंगे, उसका कल्याण करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे, अपना सिलेक्शन लेंगे। समझ पा रहे हैं? तो I hope हमको लगता है हम आपको पूरा का पूरा समझा पाए, आपको बहुत मजा आया होगा। अगर आप यहाँ तक देख रहे हैं इसका मतलब आप पेशेंस बहुत ज़्यादा है, आप मेहनत कर रहे हैं, आप सिलेक्शन लेने को आतुर है। अगर आप ऐसे मेहनत करते रहेंगे तो आपका सिलेक्शन बहुत जल्दी होगा। और मेरा बहुत कामना है जो आपका सिलेक्शन हो जाए, क्योंकि हमारा भी सिलेक्शन हुआ दोस्त, हमारा भी तीसरे अटेम्प्ट में सिलेक्शन हुआ। तो आपको हार से कभी भी निराश नहीं होना, हार आपको एक कदम और सफलता की ओर लेके चली जाएगी। ये मत सोचिएगा एक कदम पीछे हट गए, नहीं, वो फिर आपको स्ट्रांग मोटिवेशन देगा, आपके अंदर वो शक्ति आएगा ताकि आप एकदम हर परिस्थिति से लड़के आप सिलेक्शन लेंगे पेपर में, सबको दिखाएंगे, समाज को भी दिखाएंगे, क्योंकि जनरल कंपटीशन है। यहाँ पता है, यहाँ आप घर पे जाएंगे तो बोलेगा अरे उसका जॉब लग गया तुम्हारा नहीं लगा, उसका जॉब लग गया तुम्हारा। बहुत आदमी, बहुत ऐसे लोग हैं जो घर से भी डिमोटिवेट हो जाते हैं। ये बात हमें बोलना नहीं चाहिए, लेकिन होता है। मैं बहुत सारे ऐसे बच्चे कहानी जानता हूँ जो भाई वो घर से ही, बहुत लोग का सोर्स ऑफ मोटिवेशन घर होता है, बहुत लोग का सोर्स ऑफ डिमोटिवेशन घर होता है।
आपको बैलेंस बना के चलना है, आपको टूटना नहीं है। और ठीक ना, अगर भाई रिश्तेदार तो ऐसे ही पागल होते हैं, उनका काम है पगलाना। आप अपना दिमाग कंसंट्रेट कीजिए और सिलेक्शन लेके जाइए। एक अच्छे स्टूडेंट का निशानी क्या है, वो क्या करेगा, जाओ जाएगा पूरे भूसे के ढेर में से ऐसे सवालों को खोजेगा, कहाँ कहाँ सवाल है, उनका पोस्टमार्टम करेगा, अपने सवाल का जवाब ला के अपने दिल का प्यास बुझाएगा और फिर अगले सवाल के तलाश में चला जाएगा। ठीक है, आप क्या कीजिए, अपने जाइए दोस्त को भी बोलिए मेरे भाई आओ देखो एक मस्त चैनल मिला है, यहाँ पे ना जो जो डाउट होता है वही बता दिया जाता है। ठीक है मित्र, अगले वीडियो में आता है। अच्छा अभी तुम्हारा ज्योमेट्री खत्म नहीं हो, ज्योमेट्री चलेगा अभी, बस बीच में थोड़ा मोनोटोनस तोड़ने के लिए मैं ये अपलोड किया था। अभी ज्योमेट्री खत्म करके फिर मैं दूसरे टॉपिक पे चलूंगा। ठीक है मित्र, मिलते फिर अगले वीडियो में। मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए और तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।